तो दोस्तों मेरे पास में ये JioFi का डिवाइस है और मैं आज आपको बताऊंगा कि इस JioFi डिवाइस बिना बैटरी के कैसे चल सकता है। तो वीडियो बनाने का मकसद दोस्तों सिर्फ इतना है कि हम हम सब में से बहुत सारे लोगों के पास में JioFi डिवाइस है और अगर उनकी बैटरी ख़राब हो गई हो तो उन लोगों ने उसको कच्चे में फेंक रखा है। आप उसको फिर से रीयूज़ कैसे कर सकते हैं इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि आप बिना बैटरी के उसको कैसे चलाएंगे। तो अगर आपको नई बैटरी ख़रीदना है तो उसकी लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आइए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले मैं इस JioFi डिवाइस का बैक कवर आपके सामने निकाल देता हूँ। ये मैंने पकड़ा और इसका बैक कवर को बाहर निकाल दिया। ये देखिए दोस्तों इसमें बैटरी लगी हुई है और अब मैं पहले इस JioFi डिवाइस को स्विच ऑफ कर लूँगा ताकि मेरा डिवाइस की लाइफ थोड़ी बेहतर बनी रहे। आपको भी यही करना है, पहले इसको स्विच ऑफ कर लेना है। बैटरी मैं निकाल लेता हूँ। ये देखिए दोस्तों इसमें से बैटरी बाहर आ गई है और JioFi डिवाइस अभी बंद है। अभी बिना बैटरी के कैसे चलेगा इसके बारे में मैं आपको बता रहा हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों आपको क्या करना है कि अपना जो आपका पास में इसका चार्जर होगा उस चार्जर को लेना है और अपने सॉकेट से कनेक्ट कर देना है। ध्यान रखिए चार्जिंग सॉकेट ऑन होना चाहिए और फिर आपको इस चार्जर को JioFi डिवाइस से कनेक्ट करना है। ये मैंने अपने JioFi डिवाइस को चार्जर से कनेक्ट कर लिया। कनेक्ट होते से ही दोस्तों JioFi डिवाइस में पावर आ चुका है। देखिए ये अब स्टार्ट होने के प्रोसेस में आ चुका है। कुछ ही टाइम में ये स्टार्ट भी हो जाएगा। मैं आपको पूरा चेक करवा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों वाईफाई का सिग्नल आ चुका है, नेटवर्क सर्च कर रहा है, ब्लिंक कर रहा है रेड रेड जैसे। ये देखिए दोस्तों अब इसमें नेटवर्क भी आ चुका है। तो देखिए दोस्तों प्रोसेस बड़ी आसान है, इसमें बैटरी भी नहीं है और फिर भी ये चालू है। बड़ी आसान प्रोसेस है। अब आप अपने जो JioFi डिवाइस आपका कचरे में पड़ा हुआ है आप उसको फिर से रीयूज़ कर सकते हैं। दोस्तों आई होप ये सिंपल सी ट्रिक आपको पसंद आई होगी और अगर मेरा ये वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आया तो वीडियो पर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब किए बिना जाना मत, क्योंकि आपके भाई का चैनल है और आपका भाई आपके लिए ऐसी ऐसी वीडियो लगातार बनाता रहेगा। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।